जय श्री कृष्णा, राधे राधे दोस्तों।
चैत माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा के दिन hanuman jayanti मनाई जाती है, यानी कि रामनवमी के छः दिन बाद hanuman जी का जन्म हुआ था और उस दिन शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा थी और उसी दिन hanuman jayanti मनाई जाती है। इस दिन विधि विधान के साथ पवन पुत्र hanuman जी की पूजा की जाती है। दोस्तों, इसी दिन hanuman जी का जन्म भी हुआ था, इसके कारण इस दिन को जन्मोत्सव के रूप में भी मनाया जाता है। इस बार hanuman jayanti 6 अप्रैल की पड़ रही है। hanuman jayanti के मौके पर आपको कुछ ऐसे उपाय बताने वाले हैं जिन उपायों को करके आप हर काम में सफलता प्राप्त कर सकते हैं और आपके घर में सुख समृद्धि आ सकती है। अगर आपकी कुंडली में शनि की साढ़े साती, शनि की ढैया चल रही है या किसी भी ग्रह का कोई दोष है या कोई भी समस्या आपके साथ है, तो इस दिन आप इन उपायों को कर लीजिए और बजरंग बली आपके वो सारे संकट दूर कर देंगे जो आपके सामने खड़े हुए हैं। आपको बता रही हूँ छोटे-छोटे से उपाय, जिनमें से आप कोई भी एक उपाय कर लेंगे तो आपके सारे संकट दूर हो जाएंगे। लेकिन दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। साथ ही कमेंट में बजरंग बली के लिए जय श्री राम, जय hanuman जरूर बोल दीजिए। आपको बताती हूँ वो छोटे-छोटे उपाय। अगर आप किसी भी काम को लेकर परेशान हैं या दुखी हैं तो आपको hanuman jayanti के दिन पीपल के 11 पत्ते लेकर उन्हें साफ पानी से धोना है। इसके बाद इन पत्तों पर चंदन या कुमकुम से जय श्री राम का नाम लिखें और फिर इन पत्तों की एक माला बनाकर hanuman जी को अर्पित कर दें। ऐसा करने से आपको अपने दुखों से मुक्ति मिलेगी और साथ ही धन संबंधी जो भी समस्याएं आपके साथ आ रही हैं, जैसे आपका धन नहीं रुक रहा है या पैसा आता है कहीं भी खर्च हो जाता है या आपका रुका हुआ पैसा नहीं आ रहा है, कोई भी आर्थिक समस्या है आपको, तो वो सारी समस्याएं आपकी दूर हो जाएंगी। दूसरा उपाय, hanuman jayanti पर पान का बीड़ा बजरंग बली को जरूर अर्पित करें। बजरंग बली को पान का बीड़ा बहुत प्रिय है। आपको पान का बीड़ा बनवाना है। उसके बाद किसी भी मंदिर में जाकर hanuman जी के सामने सरसों के तेल का दिया जलाएं या फिर चमेली के तेल का दिया जलाएं और एक दिया शुद्ध देसी घी का जलाएं। फिर एक आसन पर बैठकर hanuman जी का ध्यान करें और बजरंग बाण का पाठ करें। ऐसा करने से आप पर hanuman जी की कृपा बनी रहेगी और आपके जो भी संकट है वो सारे संकट आपके दूर हो जाएंगे। तीसरा उपाय, 11 बार hanuman चालीसा का पाठ करना है।
आपको hanuman jayanti के दिन किसी भी hanuman मंदिर में जाकर उनके सामने सरसों के तेल का दिया या चमेली के तेल का दिया जलाना है और घी का दीपक भी आपको जलाना है। उसके बाद 11 बार hanuman चालीसा का पाठ पूरे सच्चे मन से करना है। ऐसा करने से hanuman जी प्रसन्न होंगे और आपको जीवन में जो भी समस्याएं आ रही हैं उन सब समस्याओं को वो दूर कर देंगे। चौथा उपाय, hanuman jayanti के दिन hanuman मंदिर में जाकर काली उड़द के 11 दाने, सिंदूर, चमेली का तेल, फूल, प्रसाद, प्रसाद में आप कुछ भी ले सकते हैं, फल, मिठाई कुछ भी ले सकते हैं, इनको आपको चढ़ाना है और 7 बार hanuman चालीसा का पाठ करना है। ऐसा करने से आपकी कुंडली पे मौजूद दोष दूर हो जाएंगे। इसके अलावा आप hanuman जी को गुलाब के फूलों की माला जरूर चढ़ाएं और उनसे प्रार्थना करें कि वो आप पर अपनी कृपा बनाए रखें। इतना ही नहीं, आप उन्हें बूंदी या बूंदी के लड्डू या बेसन के लड्डू का भोग भी जरूर लगाएं और पान का बीड़ा जरूर चढ़ाएं। ऐसा करने से आपके साथ जो भी समस्या आ रही है वो सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी और बजरंगबली आप पर कृपा करेंगे। पांचवा उपाय, hanuman jayanti के दिन hanuman जी की पारे से बनी प्रतिमा की पूजा करें और ओम रामदूताय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। इस मंत्र के जाप के लिए आपको रुद्राक्ष की माला का इस्तेमाल करना है और सच्चे दिल से आपको ये मंत्र का जाप करना है, क्योंकि hanuman जी को अपने नाम से ज़्यादा प्रिय राम नाम है। तो अगर आप राम जी के मंत्र का जाप करते हैं तो hanuman जी आपकी वो सारी समस्याएं दूर करते हैं जो आपके साथ में हैं और वो आपको सभी कष्टों से मुक्ति दिलाते हैं। hanuman jayanti के दिन आपको एक छोटे-छोटे से खास उपाय भी करने हैं। अगर आपकी कुंडली में शनि दोष है तो इससे निजात पाने के लिए hanuman jayanti के दिन सुंदरकांड का पाठ जरूर करें। तो दोस्तों, ये है वो छोटे-छोटे से उपाय जो मैंने आपको बताए। इनमें से कोई भी एक आसान सा उपाय जो आप कर सकते हैं वो आप जरूर करिए hanuman jayanti के दिन, और सच्चे दिल से hanuman जी से प्रार्थना करिए। hanuman जी अपने भक्तों की प्रार्थना जरूर सुनते हैं, वो अपने भक्तों को निराश नहीं होने देते हैं। तो आप सच्चे दिल से hanuman जी का ये उपाय करिए और देखिए आपके सारे संकट, संकट मोचन दूर कर देंगे। दोस्तों, वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए। साथ ही कमेंट में हमें बताइए कि आपको इनमें से कौन सा उपाय सबसे अच्छा लगा। धन्यवाद।